है गाइस वेलकम टो डेम्टी सी मेकानिकल एडूकेशन दोस्तों एडीव की हम सीरीज है जिसमें आपका फर्स पार्ट मैं आपको दे चुका हो और सेकेंड पार्ट के अंदर आपको लास्ती कुश्चिन जो अब बचे हैं फर्स पार्ट में ने सिक्स्ट्री कोशन करवाय थ मना बुले चलिए स्टार्ट करते हैं सब्सक्राइब के बारे में अगर आपने पढ़ा होगा तो आपका जो है वर्क रेसिप्रोकेट होरिजोंटली यह राइट होता है और इसी के साथ ही आपका जो टूल होता है वह रिमेंस कॉंस्टेंट होता है किसमें प्लानर मशीन के अंदर बेड आगे पीछे होता है और टूल रेसिप्रोकेट होरिजोंटली यह नहीं हो सकता क्योंकि टूल रेसिप्रोकेट नहीं करेगा क्योंकि वह स्टेशनरी होता है तो यहाँ पर option C जो रहेगा ना वो right होगा यहाँ पर गलत कथन के लिए बात की गई है next question के उपर देखे दोस्तों में ज़्यादा detailing के उपर बात नहीं कर सकता हो नहीं तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा यहाँ पर Mac number अगर आपको 3 दे रखा है तो आपको flow कौन सा होगा सबसोनिक होगा की सुपरसोनिक होगा की सोनिक होगा या लेमिनार होगा चार होते है ना जैसे एक तो आपका सबसोनिक होता है उसके बाद सोनिक आता है फिर सुपर्सोनिक होता है और फिर उसके बाद में होता है हाईपर्सोनिक तो यहाँ पर जो आपको तीन से छे के बीच में अगर देखने को मिलता है तो डारेक्ली सुपर्सोनिक option को write कर दीजेगा clear इसी के साथ ही the dimensions of a cheesy coefficient अगर आपने cheesy or meaning equation पढ़ा है तो आपको पता होगा कि l की power 1 by 2 t minus 1 यानि कि under root l बटा t यह इसका notation होता है clear तो option c जो है वो आपका right हो जाता है question number 64 की बात करें which of the following statement is are correct in the grinding wheel selection देखे grinding wheel के उपर मैंने dedicated आपको वीडियो दिया था काफी question बनते हैं तो बिल्कुल miss ना करें तो इसका जो right answer होगा यह होता है option number c hard grade के लिए soft material का इस्तमाल किया जाता है जबकि soft के लिए soft material का इस्तमाल नहीं होता है hard grade के लिए hard material का इस्तमाल नहीं होता है option c right होगा question number 65 में जो कि आपका critical radius of insulation for spares is given by तो spare के लिए जो critical radius होता है किसका insulation का वो क्या होता है तो यहाँ पर आपको k का मतलब तो thermal conductivity होता है और h का मतलब होता है coefficient heat transfer coefficient होता है na convective वो होता है तो आपको मैं बता दूँ कि जितने भी आपके heat convection radiation और conduction तीनों के बारे में अच्छे से और इनके जो laws हैं वो भी इच्छी तारीके से ध्यान रखिएगा formula जो आपका 2K by H होता है clear तो option D right होगा और 66 question product layout is also known as तो देखे product layout जो होता है न वो line layout भी कहते हैं इसके अलावा 67 जो कि in the centrifugal pump the water flow leaving the impeller impeller से किस flow में निकलता है तो वो होता है free vertex यह बहुत ही है ज्यादा पूछा जाना वाला question है तो ध्यान रखिएगा और इसी के साथ ही आपका 68 question है chemical use in general acetylene is तो देखिए chemical code गया होता है C2H2 किसका acetylene का जिसमें आपका calcium carbide का इस्तमाल किया जाता है यह question ध्यान रखना और जो कि specific speed अगर more देना आपका 300 से ज़्यादा है देखिए याद रखिएगा एक होता है कापलान एक होता है Francis और एक होता है Pelton wheel पेल्टन wheel ऐसे याद रखिएगा इसका head ज्यादा होता है pH और जिसका head ज्यादा होता है उसकी specific speed जो होती है वो बिल्कुल कम होती है जिबकि यहाँ पे 300 से ज्यादा बोल रहा है तो समझ लीजिए कि कापलान के लिए specific speed जो है वो नॉमेंक्लेचर के लिए तो आप ये वीडियो जरू देख लीजेगा तो module का formula क्या होता है d by t आप देखें टीथ की संख्या तो normally संख्या में ही होगा दो चार्च है तो diameter किसमें होगा mm में होगा न ठीक है तो यह होगा option a question number 71 में देख सकते interference exists between the interference किसके बीच में होती है यदि आपने fit के बारे में और tolerance के बारे में इनके बारे में अगर पड़ा है तो बिलकुल आपको ये पता ही होगा इसमें hole बड़ा होता है और shaft का size चोटा होता है तो देखे higher limit of the hole and lower limit of the shaft तो यह C right हो जाता है which of the following arc welding method is used for the thin sheets के लिए कितने पतली sheets के लिए इस्तमाल करते हैं as well as ये difficult to access position में होती है तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर short arc welding जो लिखा होता है न ये इसका right answer है short arc welding को जो है बहुत ही difficulty से use किया जाता है जबकि ये thin sheet के लिए काम में लेते हैं तो option a right होगा question number 73 देख सकते हैं अब body throw vertically upward with an initial velocity 15 meter per second square दे रखी है okay और यहाँ पर पुछा कि how much time would it take to get back to the point मतलब एक जगे से अगर ball को उपर फिरा गया तो उसी point पर आने में उसको कितना समय लगेगा जब आपको g की value 10 meter per second square दे रखी है तो आप ये solution देख सकते हैं गीवन है आपका final velocity 0 है और initial velocity जो है वो 15 meter per second square है तो हमें पता है कि first equation जो की होता है motion का उसमें आपका u is equals to v plus 80 होता है ठीक है तो यहाँ पर आप simple सा अगर calculation करेंगे तो आपको आजाएगा time आपका 1.5 second अब जैसा कि आप देखी सकते हैं कि initial तो पता है final नहीं पता है तो आप ये मान लीजी कि नीचे से उपर जाने में और उपर से नीचे आने में time तो लगेगा उतना ही जितना उपर गया उतना ही नीचे तो 2T हो जाएगा time का दूना हो आपका नीचे आने में एक तरफ का time तो हमें पता ही है तो 2T से multiply करेंगे तो 3 second आपका right answer होता है तो total जो यहाँ time लगेगा वो आपका 3 second right होता है question number 74 the size of the grinding wheel is represent by देखे grinding wheel के लिए जो यहाँ पर दिया गया है न वो wheel diameter thickness और hole size देखे आप देख सकते यह grinding wheel है यह hole है तो इसका एक तो diameter पूरा का पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक इसके अलाबा इसकी thickness भी होगी है न और इसका hole का size जिसके अंदर हम fix करते हैं welding machine जो आपका grinding machine का हाँ होता है वो spindle ठीक तो इसलिए option है right होगा question number 75 में देख सकते है in automobiles hook joint आपने अगर गाड़ी truck देखे हैं तो आपको पता होगा कि जहाँ पर आपका propeller लगा होता है न और यह differential लगा हुआ है और आगे तो आपका engine ही होता है इनके बीच में ही आपको hook joint देखने को मिलता है तो इसके लिए आपका gearbox और differential C option right होगा 76 पे देख सकते है which of the following is an example of a sliding pair तो इसका मतलब क्या हो सकता है एक होल में से अगर मैं सिर्फ सिफ square वाली करूँगा तो इसको मैं बस आगे पिछे ही तो कर सकता हूँ और तो कुछ करना नहीं सकता गुमा भी नहीं सकता तो यह सिर्फोर सिफ example होगा sliding pair का इसलिए option है right होगा question number 77 which of the following not a case hardening process case hardening का process इन में से वो कौन सा नहीं है तो देखिया आपका normalizing और annulling यह दोनों ही case hardening में नहीं आती जबकि cyaniding आती है normalizing और annulling जो होता है न वो grain structure को अच्छा करनने के लिए और stresses को remove करने के लिए काम में ल diameter less than कहने का मतलब यह है कि dash कम व्यास के असर के लिए clearance ratio बढ़ाया जाना चाहिए कितना बढ़ाया जाना चाहिए सिर्फोर सिफ 0.1 meter clear यह question ऐसे हैं जो आपको पता होने चाहिए exam में कहीं पर पूछ लिए जाते हैं question number 79 आप देख सकते हैं in a single point cutting tool turning operation of steel with a cemented carbide tool cemented carbide tool teller's life अ half जो cutting speed है वो half है the tool life will be increased दोस्तों यह question ऐसा है किसी भी आप NPCL के paper में देखना 10 में से 9 बर पूछेगा यह पूछेगा पर इसका direct answer होता है 16 times जैसा कि आप देख सकते हैं teller's tool life equation यहाँ पर आपको दी गई है तो tool इसके लिए equation क्या है vt के power n is equal to constant देखे exponential जो दे रखा है n की value 0.25 दे रखी है cutting speed reduce कर दी गई है 50 degree तक है न और इसी के साथ ही आपका to find new life तो इसके लिए v1 t1 t2 v2 यह आपको देखने को मिलेगा v का मतलब है आपका cutting speed और जो की t का मतलब है tool life है न तो v2 कितना हो जाएगा 0.5 v1 according to condition आपको दी गई है vt के power n हमने formula में set कर दिया v1 t तो ऐसा कैसा ही है 0.5 v1 v2 n यह सब हमने यहाँ पर equation बना दिए अब जैसे ही आपका t2 by t1 की power n होगा यहाँ पर आप देख सकते 0.5 की power minus 1 मतलब यह बटे में भी हो सकती 1.1 बटा 0.5 बराबर क्या होगा 2 हो जाएगा तो इसी साब से t2 by t1 और 2 की power 1 बड़ा 0.24 हो गया तो screen times होता है clear? तो next question 80 है 4th and absolutely white और specular body देखें आपको black body और white body के बारे में पता होना चीए कि यहाँ पर absorptivity, reflectivity और आपका transmitivity ओके तो यह आपका क्या क्या होता है तो इसके लिए जो right answer होगा वो होगा B, जो कि रो की value 1 होती है और alpha और T जो होता है वो बराबर 0 होता है ठीक? तो यह option भी right होगा next question है question number 81, LVDT has, देखें LVDT का full form क्या होता है यह होता है linear variable difference transmitter ठीक है तो इसमें जो होता है न one primary coil होती है और two secondary coils होती है यह काफी ज़्यादा जो है NPCL में पूछा जाना वाला question है clear और इसे के साथी 82 देख सकते है chemical formula of acetylene देखें मैंने अभी उपर ही बताया था, तो C2H2 ध्यान रखिएगा और इसका color code भी पूछ लिया जाता है welding से relevantly पूछा जाता है और इसे के साथी आपका 83 जो कि the theory of failure applicable to brittle material is तो brittle material के लिए वो कौन सी failure application theory कौन सी होती है तो यह होगी आपका maximum principle shear stress देखें चार होती है ठीक है जो कि rent kind होता है और hacks low होता है और आपका जो कि gas and interest का होता है तो यहाँ पर जो यह rent kind वाला जो है na maximum principle shear stress theory होती है यह होता है question number 84 short circuit transformer in MIG building also no one is तो देखें इसको क्या बोलते हैं यह होता है आपका deep transfer ठीक है यह मैंने हमारी previous video में भी मैंने आपको बताया था है ना next question 85 which of the following alloy contents nickel किस कौन से alloy में nickel content होता है तो यह होता है all of the above जो one man silver तीनों में आपको nickel मिलेगा ही मिलेगा तो यदि आपने previous video में आपको link दिया था कि आपको जो alloy's के mixture है उनके उपर मेंने dedicated video दिया है तो previous video चुरू देख लेना उसमें आपको वीडियो है card में देखने को मिलेगा 86 question है the current meter is used for the measurement of current meter का इस्तमाल किस के measurement के लिए करते हैं तो यह velocity के लिए काम में लेते हैं देखें दोस्तों devices सब याद रखना कि किस के measurement के लिए कौन सा device काम में लिया जाता है तो यह जरूर ध्याद दीजेगा इजी के साथ ही 87 है which of the following is a measure constituent of quantum quantum किसका measure constituent है तो यह होता है AL203 हमारे grinding wheel वाले में abrasive material के बारे में मैंने जो भी बताया था उससे relevant यह question पुछा गया है clear 88 है in which following processes is flux used in the form of granules वो कौन जो following process है इन में से किस के लिए जो है हम granules form में flux का इस्तमाल करते हैं तो यह होता है submerged arc welding दोस्तों हमारा जो arc welding का यह types of the mirror arc welding वीडियो दिया है इसको जरूर देखिएगा next question है 89 जो कि spherical pair process dash degree of freedom देखिए theory of machine का degree of freedom को अच्छी तरीके से जरू पढ़ लिजेगा देखिए spherical pair जो होता है यह आपके तीन तरीके से होता है question number 90 which of the following is our common source of light used in the interferometer ठीक है कहने का मतला interferometer में प्रयुक्त light प्रकाश का सामानी स्त्रोत निम्न में से कौन सा होता है तो इसका answer होता है all of the above जैसे कि crypto 96 mercury 198 और helium ऐसे question किताबों में भी नहीं मिलते हैं तो ध्यान रखिएगा इसलिए आपको जो previous year question है वो बता रहा हूँ और इसी के साथ ही आपका 91 which of the following law states that when the system is zero absolute temperature the entropy of the system is zero ठीक है तो यह कौन सा लो केता है तो मैंने आपको बताया तो thermodynamic के जो कि 3 low तो आपको वेसी बताया थे 0th low, 1st low, 2nd low उनके बारे में आपको बता दिया था कि आपका temperature से relevant है 0th low तो यह होगा आपका temperature और 1st low जो होता है वो internal energy के बारे में बताता है 2nd low जो होता है वो entropy के बारे में बताता है तो बच्चा सिर्फ और सिर्फ थर्ड low जो कि आपका absolute temperature के बारे में बताता है 80 ठीक तो option D right होगा question number 92 for the some compression ratio the efficiency of dual combustion cycle is अगर same compression ratio बोल रहा है न तो auto cycle तो dual cycle से ज़्यादा होगा efficiency बट diesel cycle की dual cycle से कम होगा तो देखिए यहां पर कहां लिख रखा है less than auto cycle की इसकी dual cycle की और greater than diesel cycle से ज़्यादा होगा option C right होता है दोस्तों favorite question हमारी जो welding series में मैंने आपको बताया था जहां कि आपका arc welding के अंदर जो temperature produce होता है न 6000-7000 होता है बीना देखे देख लीजे और 94 which of the following following codings of a grinding wheel is correct तो देखिए WA60-K7V यह बहुत ही साधरन सा question है सीधे-सीधे ध्यान रखिएगा WA60-K7V है न तो option है right होगा next question 95 is the temperature of the radiating surface changes from 400-12 Kelvin हो जाता है the total emissive power at the higher and lower temperature would be क्या होना चाहिए एक विकरेंट सतर का तापमान 400-12 तक पोच जाता है उच्च और निम्न ताप पर कुल उच्च सर्जित शक्तियों का अनुपात क्या होगा देखिए उच्च से उच्च और निम्न का शक्तियों का अनुपात बोल रहा है तो देखिए आपका उच्च 1200-400 कितना हो गया तीन हो गया और तीन की power जब चार होती है न तो आपका 81 हो जाएगा तो formula दियान रखिएगा 3 की power 4 करेंगे तो इसका right answer 81 होता है इसके लिए और यह काम करता है एर को अंदर भेजने के लिए इन तक इसके combustion zone के अंदर भेजने के लिए है न और इलेवेंटली इससे रिलेवेंट आपको temperature range भी question पूछ लिया जाता है 97 question है following joints uses filler material which of the following joint वो कौन से हैं जिसके लिए filler material का इस्तमाल किया जाता है तो बहुत जो की homogeneous और heterogeneous joint जो के लिए नहीं करते हैं autogenous के लिए नहीं होता है तो यह दोनों ही option D right होगा हमारी welding series से काफी ज्यादा question पूछे जा रहे हैं तो एक बार जरूर देख लें और यहाँ पे आपका question number 98 if the effective length of a column is twice the actual length actual length से जो है column की size जो है बढ़ा दी गई है effective length double हो गई है ठीक है then the column is वो column क्य होगा यदि किसी column के प्रभावी लंबाई वास्तविक लंबाई से दूग नहीं कर दी जाए तो column dash है तो अगर आपको जो beams से one end fix या फिर two end fix one end fix one end hinge या फिर दोनों hinge तो इस तरीके से चार condition होती है तो उस पर relevantly यह question है तो आपको यह मिल जाएगा fix at the one end और एक end पे free है ज ने राइट होगा 99 which of the following state a system of external forces तो यहां कहने का मतलब यह है कि यह कौन सा नियम बताता है कि एक जो गतिशील पिंड है उसके कारेरत बहाई बलो का जो निकाय होता है ना system होता है पिंड के moment of inertia जड़त वो बल के साथ गतिज सामयावस्था में होता है तो कहने का मतलब है acting on body motion are dynamic equilibrium with the inertia force of the body तो यह किस ने बताया था तो de-alumbed principle दोस्तो principle सारे धियान रखना de-alumbed हो चाहे वो work and energy हो impulse momentum principle हो या कोई भी हो तो यह सारे पढ़के जाना नहीं तो दिक्कत हो सकती है option है right होगा question number 100 पे जाएंगे तो which of the following state characteristics of elastomers तो यहां elastomers के characteristics क्या है यह होगा आपक at the non crystalline structure होता है it does not conduct electricity नहीं करता है it has low softening temperature ठीक है तो इसका जो है softening temperature काफी low होता है तो यहाँ पे तीनों चीज राइट है all of the above राइट होगा इसी के साथ ही आपका 101 number hardness of the martensite is about देखे यह special question होते है जिस पे हम ध्यान नहीं देते हैं तो यहाँ पे आपका RC Rockwell 65 ठीक है तो hardness जो की Brinton, Brinal hardness test और Rockwell hardness test जरू पढ़के जाईएगा question number 102 which of the following represents the isentropic process देखे जिसको पता होगा isentropic जो होता है reversible adiabatic process होता है तो यह होगा option B दोस्तो next question है 1,2,3 जिसमें horizontal to vertical side slope जो होता है न in case of similarity wear दोस्तों wear के types जरू धियान रखना नोट्च के type जरू धियान रखना है न तो इसमें आपका जो option होता है न 1 is to 4 ratio देखने को मिलता है जबकि आपका horizontal to vertical side का slope देखने को मिलता है सिपलेटी wear में एक 104, horizontal component of force on a curved surface is equal to the horizontal component of force यानि कि एक आपका गुमावदर सतह पर बल का शेतीज घटक निम्न में से किसके बराबर होता है तो यहाँ पर force on a projection of the curved surface into a vertical plane कहने का मतलब एक उर्धवादर plane यानि कि खड़ा plane जो होता है न इसकी curved सतह के प्रक्षेपन बल यह आपको ध्यान र question number 105 the ratio of inertia force to viscous force is called मतलब अगर inertia force to viscous force होता है तो वो कौन सा नंबर होता है तो यह होता है आपका renault number है न ओके और आपको याद होना चाहिए ग्रेशोफ नंबर प्रंडल नंबर और जो कि आपसे और भी कुछ नंबर पर मैक नंबर इन पर पूछ लिया जाता है आपका 106 तो देखेंगे तो idly a pulley is used for तो idly a pulley जो होती है न इसका उपयोग किसके लिए करते हैं तो इसका उपयोग करते हैं maintaining belt tension के लिए हम इस पूली का इसमाल करते हैं next question है 107 जो कि thin cylinder vessel is subjected to uniform pressure के subjected होता है या तो अधिन होता है तो acting inside it the hoop stress क्या होगी देखिया अगर आपने cylindrical vessel देखा है ठीक है तो यहाँ पर आपकी hoop stress अगर माल लिजे यह जो cylinder है यह uniform pressure है यहाँ पर सब जगे पर बराबर ही लग रहा है ठीक है तो यहाँ पर आपका जो hoop stress 108 जो कि आपके trappening operation is used for जो trappening करते हैं operation वो किसके लिए किया जाता है तो यह producing large hole को करने के लिए हम trappening करते हैं यह operation ज़रू ध्यान रखियेगा कौन सा operation क्या काम करता है तो देखिया आपके workshop से तो काफी question बनी रहे हैं which of the following is true in case of impulse turbine impulse turbine के case में कौन सा statement right है तो यह होता है आपका convert pressure head into the velocity head throughout the vents, vents के द्वारा ठीक है तो यह क्या करता है प्रेशर head जो होता है उसको किसमें change कर देता है velocity head में तो किसके vents के द्वारा अगर आपने impulse turbine देखिये तो उसमें vents लगी रहती है और question number 110 यह होता है आपका which of the following G-codes is used in imperial unit दोस्तों यह देखिए ऐसे question है जो कि हम सोच भी नहीं रहे और पूझ भी लिया गया यह G20 ध्यान रखियेगा G-codes में यह question बहुत common है पूछेगा पूछेगा अगर पूछता है तो 1.11 जो कि investment casting की pattern जो है made of किसका बना होता है तो यह wax lost wax process होता है investment casting clear तो ध्यान रखियेगा जबकि आपका और भी question slash casting इनसे भी पूछ लिया जाते है question number 112 यह perfect frame जो जिसके has n joint है the number of members should not be less than तो कम नहीं होने चीए ठीक है तो इसका मतलब यहाँ पर option जो होगा न 2N-3 यह formula इसका question और question number 113 which of the following is an example of thermosetting thermosetting plastic urea formaldehyde ठीक और इसके साथ ही question number 114 davis steering gear consist of देखे एकरमें steering gear और davis steering gear दोनों के बारे में जरू पढ़ लेना अच्छे सा समझवाएगा तो इसमें sliding pair होता है जबकि आपके जो एकरमें होता है न उसमें rolling pair दोनों में से एक question बनता ही बनत होगा question number 115 velocity ratio of third system pulley pulley के 3 system होते हैं तो यहाँ पर option number जो होगा C right होगा 116 जो है question the process of fix different link of kinematic chain one at the time the producer distinct mechanism is called कहने का मतलब एक विशिस्ट तंतर का निर्मान करना है system का निर्मान करना है एक समय में एक करके kinematic chain के link को जो है ठीक करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं तो इसको कहते हैं kinematic inversion और इसी के साथ ही आपका 117 जो के hydraulic gradient line जो होती है वो क्या होती है always below the total energy line से नीचे होती है यह आपके fluid mechanics का question है question number 118 the following type of jig is used to drill a series of equidistant hall on the circular surface of a workpiece निम्ण में से किस प्रकार के jig का उप्योग वर्पीस की वृत्ताकार सतह पर समान अंतराल वाले छेदों की श्रिणी drill करने के लिए लिया जाता है तो यहाँ पर option A जो है index jig वो right answer होता है ठीक है jig और fixtures के बारे में जरूर पढ़ लेना 119 देख सकते हैं the beam made up of two or more different material के अगर बना हुआ है ठीक है beam तो इसमें assumption assume to be rigid connected together is no one is ठीक है कहने का मतलब दो या दो से अधिक अगर सामगरे से कोई beam बना हुआ है तो एक साथ कडाई से जुड़ा हुआ माना गया है तो इसे क्या कहते हैं तो इसे कहेंगे हम flits the beam यह question ध्यान रखना ठीक और last question है 120 जो कि what is the main objective of parkerizing मैंने आपको बोला था पहले भी first part में parkerizing है न शेयरडाइजिंग यह सब के ध्यान रखना तो option B जो है to protect a steel surface from corrosion से बचाने के लिए parkerizing करते हैं तो option B right होगा ठीक तो आपको I hope कि इससे काफी ज्यादा help मिलेगी और वीडियो अच्छी लगे तो like करना share करना